सबका साथ सबका सबका सबको जोड करके चलने से कैसे परणाम आते हैं हमने करके दिखाया वंदे मातरम का अपमान किया गया और ये अपमान समाच के अंदर नहीं बलकि संसद के अंदर भी किया गया और हमने देखा कि किस तरीके से बसपा के एक सांसा जिनका नाम शफीकुर रह्मान था उन्होंने इस वंदे मातरम का अपमान किया जानी कि जब वंदे मातरम का अग क्यों किया जाता है इसके पीछे के क्या कुछ कारण है जबकि देश में आपको कई इस तरीके के मुस्लिम मिल जाएंगे जो इन तमाम चीजों को दर किनार करते हैं और इन तमाम चीजों का सम्मान भी करते हैं तो ऐसी ही एक शक्सियत आज हमारे साथ स्टूडियो में आज नहीं है लेकिन फिर भी मैं परचे आपका करवा देता हूँ हमारे साथ सूफी संत महभूब अली बाबाजी है आप गुजरात गौवर्मेंट हज कमेटी के चेर परसन भी है इसकलावा गुजरात माइनोर्टी के भी प्रसिडेंट आप नहीं है और आज सबसे दिलच आज हम इन्हीं से चर्चा करेंगे और जानने की भी हाँ पर कोशिश करेंगे कि आखर ये जो तमाम चीज़ें हैं ये हमारे समाज के अंदर क्यों आई हैं इसके पीछे के क्या कुछ कारण है और आखर ये इस तमाम चीज़ों के बारे में क्यों ये जो भ्रांतियां हैं हम मैं आपसे समझना चाहूंगा बिजिकली वंदे मातरम के इश्यू पे जो कॉंट्रावर्श्री है वो उसके अर्थ पे है जिसे के जो जो लोग इसका मीनिंग वंदन का अर्थ पूझा करते हैं तो इसलाम के बेजिक कॉंस्टिटिशन में ये है कि पूझा जो है भक्ती जो ह वो निरंजन नर्याकर इश्वर खुदा की ही की जा सकती है नभी से वली से या तो तुम धर्टी से प्यार कर सकते हो पूझा सिर्फ इश्वर की कर सकते हो लेकिन जो इनका ये मिनिंग है ये काफी हद तक शंकुचित है वंदन का अर्थ आप डिक्शनरी में देखो मैंने अपनी फेस्बूक पे भी उसको रखा हुआ है इंटरनेट पे आप देखो तो वंदन का अर्थ होता है सेल्यूट याने सलाम करना अगर इसका मिनिंग तुम निकालाओ तो असलाम ऐस सरजमीन हिंदुस्तान होता है तो जो वतन जिस वतन में हम रहते हैं जिससे प्यार करन जिसका इस्वारान के पिगंबर अनुज़क पेजरत महम्मध सहब में चावधा कि एक समें थाजानेट तो ये एक संकूचित बानकरा है कि हम एक दुसरे की सलामती की कामना रखते कलते हैं कि बगवान तुझे सलामत रखे खुदा तुझे सलामत रखे मैं ये कहता हूँ कि इसी भारत की मिट्टी से हम बने हैं पंच महाबुत जो है हमारे पांच अनासिर जो है आप पानी मिट्टी है इसी से हम बने हैं और इसी में हमें मिलना है तो इस वतन से महबत करना इमान है अगर वतन सलामत रहा भारत सलामत रहा तो हम सलामत रहेंगे वरना एक दूसरे की सलामती की कामना का क्या मतलब है तो ये अर्थ के अंदर मैं मानता हूँ कि इस अर्थ में वंदे मातरम को कहना कभी भी नाजाइश नहीं हो सकता बलके किसी भी मजभब में इसलाम को चोड़ो किसी भी मजभब में अपने वतन को अपनी माँ को सलाम करना कभी भी नाजाइश नहीं हो या कुछ तद तो हमारे समाज के अंदर ऐसे हैं जो इन तमाम चीज़ों को ब्रेन वाश कर देते हैं उसके बाद लोग इनको कटरपंथी विचारधारा के रूप में देख करके इन तमाम चीज़ों को पोस्ट करते हैं देखो कुछ कटरपंथी जो और्टोडोक्स विचारधारा वाले लोग हैं उन्होंने सिर्फ किसी एक एकस्पेक्ट में ऐसा नहीं किया है बहुत सारे ऐसे बिंदू है जिन्हों में उन्होंने गलत मानियता हैं रखी है जैसे के टेरिजम के बारे में सुसाइट बॉंबिंग के बारे में मुहमत पेगंबर ने किलियर कट ये कहा कि देहसत गर्द हमें से नहीं है जो आतंकवादी है वो मुसलमान नहीं है तो भला जब आतंकवादी मुसल्मान ही नहीं है तो फिर अगर वो आतंकवाद या देहसतगर्दी करता है ऐसा काम करता है तो वो इसलाम धर्म की व्याक्या से उसकी बॉर्डर से बाहर हो जाता है फिर अगर वो टर्बन पहन ले चाहे जबा पहन ले चाहे बड़ी दाड़ी रख ले तो उसे मुसल्मान नहीं कहा जा सकता जब तुम तुम्हारे इस्ताम धरम के इस्थापक मुहम्मद पेगमर सहाब की आगना का ही duy लगन करते हो तो फिल तुम मुसल्मान कैसे हो हजारों बेकसूल लोग मारे जाते हैं निदोस ही बूर्जें भूडें हर किसम Var मजभी साब आये थे सबसे पहले हमारे मुख्यमंद्र मोधी सहां दी loaf और छे सो पूर्ञान से भीहत है शुजझा से पर्शाइट हुए। ये बिलकुल खिलाफ है किसी भी धर्म की निंदा मत करो किसी भी धर्मस्तान का अपमान मत करो यानि इन सारी चीजों के बावजूद कुछ लोग ऐसे हैं कि जो कटरवात को फैलाते हैं जो जिहाद की परिभासा गलत करते हैं और यही चीजे आज मानवता के लिए एक दुस्मन बनी हुई है विश्व में एक असान्ती के लिए एक बहुत बड़ी वज़ा बनी हुई है तो इन सबसे हट कर हमें सरवधर्म संभाव एकता और जो मजभब के पॉजिटिव एकस्पेट्स है उस पर हमें कॉंसलिशन करना चाहिए तबी हम एकता और जो भारत का जो हमें महासत्ता बनाने का सपना है उसे हम पूरा कर सकते हैं बिल्कुल लेकि महबूब अली जी थोड़ा सा और मैं चर्शा करना चाहूँगा हमारे देश के अंदगर हम लोग बात करते हैं तो जो कमिनल राइट्स हुए हैं या जो हिंदु मुसलिम दंगे या फिर मुसलिमों को या आपस में जो दंगे होते रहते हैं उसका इतिहास बड़ा पुराना रहा है लेकिन गुजरात की जब भी बात आती है तो जाहे हम कॉंगरेस पार्टी की बात करें वो बहुत ज़्यादा इन तमाम चीज़ों को बढ़ा चड़ा के पेश करते हैं कि इस तरीके की चीज़े हुई आप चुकि खुद गुजरात से जुड़े हुए हैं आप खुद एक माइनॉर्टी से आते हैं क्या वाकई में जो हकीकत पेश करी जाती है या फिर कॉंगर्स पार्टी जिस तरीके से इन तमाम चीज़ों को रखती है कि वहाँ पे दंगे के समेश तरह किसी चीज़े हुई मुस्लिमों के साथ इस तरीके का व्यभार हुआ उसके बारे में थोड़ी सच्चाईयां आप से जानना चाहूँगा देखो एक बात ऐसी हुई कि दंगों का इतिहास गुजरात को जब याद किया जाता है तो 2002 के साथ याद करकर बदनाम करने की कोशिश की जाती है 1969 में जब गुजरात की ही बात करो तो वहां हितिंद्र देसाई की गवर्मेंटी जो कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री थे पांच हजार लोग मारे गए थे उस वक्त दंगों में खुद इंद्रा गांदी जी प्राइम मिनेश्टर थी और वो एहमदाबाद आई थी उस वक्त कोई एक्सन ने लिए गए महीनों तक दंगे चले ना एफायर हुए ना चार्शिट हुई ना किसी को सजा हुई उसके बाद 85 के अंदर बादवसी सोलंगी की गवर्मेंट थी उस वक्त भी बड़े दंगे हुए जो 2002 के बराबर थे हजारों लोग मारे गए कोई एक्सन ने लिए गए उसके बाद 87 में अमरसी चोधरी की गवर्मेंट थी जो भी कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री थे 90 और 92 में चीमन पटेल कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री थे 92 में मैं जहां सूरत में रहता हूँ वहां कही लोग मारे गए और होम मिनिस्टर कॉंग्रेस के सीडी पटेल सूरत में ही मौझूद थे फिर भी उन्होंने कोई action नहीं लिये आज तक उनको किसी को सजा नहीं मिली स्रीकिस्ने कमिशन का जो रिपोर्ट था महाराश्ट के अंदर उसको कॉंग्रेस ने डस्बिन में डाल दिया किसी पर action नहीं लिया, तो दंगे कहा नहीं हुए, मलियाना में हुए, मेरट में हुए, जमशेटपूर के अंदर हुए, बिहार में भागलपूर में हुए, और अभी भी हुए आसाम के अंदर, चाल लाख लोग refugee है, कैमपों में रह रहे हैं, महराश्ट में अभी हुए, रा कसूल लोगों को मारते हों और तुम फिर कहते हों कि action नहीं लिया और अगर किसी एक terrorist को मादिया जाए, अगर एक किसी क्रीमिनल को encounter के बारे में मादिया जाए, तो तुम पूरा बाबाल मचा देते हो, यानि कहने की बात है कि हम आह भी करे तो हो जाते हैं बदनाम, और तुम देखो के 2002 में जब रायट्स हुए, हमारे अंदरेंदर भाई उस वक्त मानते हैं हमके बिल्कुल नहीं थे, उसके पहले वो counselor भी नहीं थे, तो फिर भी उसके भावजूद वो उन्होंने जो action लिये, जो surrounding states है, महराष्ट है, राजल स्थान है, उनसे उन्होंने पु गुजरात का इतियास रहा है कॉंग्रेश की हुकूमत में, कि जब दंगे होते थे तो महीनों तक चलते थे, दो महीने, चार महीने तक चलते थे, जबके नरेंदर भाई ने से तीन दिन, चाह दिन में उसे कंट्रोल कर लिया, और आज उसके बाद जब पूरे administration में उनका कं गुजरात में हैं, कि कि किसी भी Muslim बस्ती में रात को दो बजे कोई Hindu लड़की जा सकती है तनहा, और किसी भी Hindu बस्ती में को Muslim लड़की तनहा जा सकती है, त्जबावना है, प्यार है, महबत है, और जो विकास हुआ है, जो सुसासन हुआ है, इस आजहरी की बात कर रहा का population percentage-wise कम है 9% है फिर भी यहाँ सबसे जादा percentage-wise 9% मुसल्मान गवर्मेंट जॉब में है according to Central Government data और सच्चर कमीद यह कहते थी के Police Department मों मुसल्मानों का deployment होना चाहिए हिंदुस्तान में सबसे जादा percentage-wise मुसल्मान यहने 10.6% मुसल्मान पुलिश डिपार्टमेंट में है और इनके तो इतने states हैं कि जो data भी पूरा पहुचाते नहीं है जो वडापदान मनमोहन सिंग ने 15 point development program जो बनाया minorities के welfare के लिए उसमें गुजरात को good grade मिला 18 states को जो poor grade मिला है वो Congress की states है कहने की बात यह है कि तुम विकास नहीं कर रहे हो तुम education में काम नहीं कर रहे हो literacy rate मुसल्मानों का all over India में only 59% है गुजरात में 73.5% है गुजरात में हिंदों का literacy rate 68% है याने मुसल्मानों का literacy rate उससे भी जादा है याने सरकार जो है सबका साथ सबका विकास बिना भिद्भाव के काम कर रही है और आज agriculture में तो गुजरात अभी टॉप पे पहुचा है 11% growth rate के साथ पहले तो यह समझता था कि ऑद्योगीक सेतरे में सबसे आगे है लेकिन अभी agriculture में हर जगा पे गुजरात आगे है जो हमारा GDP growth rate है वो भी देश के rate से 3.2 times more है तो इतनी ज़्यादा development है विकास है सांतिय सलामत ही और क्या चाहिए मैं यह केता हूँ गुजरात ने एक जो दिसा दी है हिंदू-मुस्लिम एकता की सदभावना की विकास की जो दिसा गुजरात ने दी है अगर यही दिसा पर भारत काम करें तो भारत को महास्ता बनने से कोई रोग में चाहूंगा जब भी मोदी जी की बात आती है या मोदी का जब भी जिकराता है मीडिया के अंदर तो उनको एक समुदाय विशेश के नेता के रोप में देखा जाता है या फिर उनके साथ बहुत सारे इसी चीजे जोड़ दी जाती है कि वो एक धर्म संप्रदाय को बिलॉंग करते हैं कटर वाद हैं इस तरीके के शब्दों का इस्तवाल किया जाता है प्रधानमंतरी पत करे जब दावि दारी आती है तो एक सेकुलर नेता लोग ढूनते हैं क्या मोदी जी अगर प्रधानमंतरी बनते हैं तो देश का विकास उसी तरीके से होना आप देख पाते हैं संभव है जिससे गुजरात का हुआ है कि इस तरीकी की स्थितिया बन पाएंगे मुस्लिमों की स्थिति उस पर कैसी होगी ये भी आप से समझना जाओंगा देखो अगर मैं कहूं तो according to government data में आपको कहूं कि ये सत्य हकीकत है कि मोदी से बड़ा secular नेता कोई नहीं है हिंदुस्तान में ये सारा विकास और सुसासन हमने गुजरात में साबीत करके बताया है ये minority की बात नहीं है ये बात करते हैं पूरी जनता की बात करते हैं हम भारत की बात करते हैं भारतिय की बात करते हैं राश्टरवाद की बात करते हैं इसमें minority majority की बात ही नहीं है ये जो कट्टरवादियों का तुरुष्टी करन Congress के निताओं ने किया है कुछ कट्टरपंतियों को लाब दे कर उनको फाइदा पहुंचा कर ये समझते हैं कि पूरे सम रात में आये थे बुजिस्ता साल और उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस में ये कहा कि सच्चे समिटी का जो रिपोर्ट जिसमें साबित हुआ कि कॉंग्रेस ने ये आजादी के बात 60 सालों में सिवाए मुसल्मानों की बरबादी और बेहाली के कुछ किया नहीं है उसके बाद कि जिस तरह कि से गुजरात में हमने सबका विकास किया है मुसल्मानों का विकास हुआ है हिंदूओं का विकास हुआ है सबका विकास हुआ है वैसा डेवलप्मेंट तुम किसी एक स्टेट में साबित करके दिखाओ योजना बनाओन ऐसे कुछ नहीं होता वो तो तुम इस्तल क्वर्मेंट के डेटा देते हैं हम नहीं देते हैं तो यह सारी चीजह साबित करती है कि यह जो गुजरात में नरेंदर भाई जो पूर्ण बहुत कम है लेकिन चलते चलते बिलकुल अगर हमां दर्शकों को आप को संदेश देना चाहते या आप उनसे कुछ कहना च शुबागिया रहा कि आज ही मेरी appointment हुई और सबसे बात तो मैं आपकी सुदरसन टीवी को भी मैं अभिननन देना चाहता हूँ और मेरे लिए शुबागिया है कि मालिक ने मेरे लिए सोच के रखा था कि मैं खुद एक राष्टरवाद से और देश प्रेम से जूरी हुई गत कहा है चैप्टर फाइब में कि तुमने अगर किसी बेकसूर इनसान की हतिया की तो तुमने मानवता की हतिया की और तुमने अगर किसी नेदोस को बचाया तो मानवता को बचाया मानवता ही सबसे बड़ा सबसे बड़ा धर्म है हम सब भूल जाएं कि किस जाती धर्म पंथ संपरदायों और प्रदेश को भूल कर हम सब भारतिये बनकर एक और नेक बनकर उसके विकास के लिए आगे बड़े तो जरूर हमारा भारत महासत्ता बनकर रहेगा और जो आज हमको चाइना से या अगर अगर अधर कंट्रीज से जो खत्रा है वो बिलकुल नहीं रहेगा और मिझे उम्मीद रखता हूँ मुझे पूरी विश्वास है कि विश्व गुरू बनाने का जो हमारा सपना है वो इसी दिसार से जरूर शाकार होगा चलिए सूफी संथ महबूब अली जी आप फिर मुस्लिमों के अंदर जो भ्रांतियां है उनको किस तरीके से दूर किया जाएं तमाम चीजों के उपर प्रकाश डाला तो हम उम्मीद करते हैं कि जो संदेश महबूब अली बाबाजी ने आपको दिया है उसको अगर आप समझेंगे तो आप भी अंदेमात्रम का जो सम्मान है उसको करेंगे और अपने राष्ट को प्रगति के मार्ग पर अगरसर कर सकेंगे सबका साथ सबका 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 सबको जोड़कर के चलने से कैसे परनाम आते हैं हमने करके दिखाया